सब्सक्राइब दोस्तों स्वागत आप सब्दा अपने यूट्यूब देस चैनल डाइल्च लर्निक पॉइंट दूपर अज देस लेक्चर देवेच असी जो पढ़ना है ओहाजी मकैनेक्स दा लेक्चर थर्ड है अपना सो असी जो पढ़ना है ओहाज वह सेकंड लेक्चर अगर तुसी नहीं भी देखे से एक वर तुसे इस लेक्चर देख सकते हूं क्योंकि तो समझ आ जाएगा अगर तुसी बेसिक जी जानकर ही रख देओ कि फोर्स की ने रिजल्टेंट की सी सो थोड़ा जड़ा कम हो जाएगा अगर तुसी चैनल ते नवे हो जरूर इस चै सब्मक्राइब कर फोर्स की हो देखर से कोई जो तो छोले PPE कि बेसिक जैना खुणी कि प्राणी बहुत एगा तर्स स्कुल्ट आख तर्सी यहां और इक फच्ट मेंट की घ्वंदा स्कौणिक्ण एक फोर्स साटकोल क्यों थीक है जी माल लो इतो दीया पायका रिजल्टेंट निकल दा सी अपना माल लो इसे दे रिजल्टेंट नो तो नो एफ कहके पेज रहे है यह थे जो गिवन फोर्स एफ कह रहे है माल उसने एफ आई देता और उप पुछ रहे है कि उस दे कॉंपोनेट दूसों क्यों गे सो बेसिक आइडिया की हुए है कि ओवली फोर्स जो उसने गिवन किती है वो बेसिक है जिवनसे करने दो फोर्स ए रिजल्टेंट है उसे तरके ना ओ दो फोर्स एफ उस रिजल्टेंट दे पी ऊरेक है क्यो अग्यों गोग फीघी हुए सू ने इकवयन चीज है कि जो इन्हों 2FOR唯 जींब कर लेंगें जोनकी होएगा हूत आनों F리 א faire नाल एंगल देनाइंगे और और क्यों तो नों के कानगे वह पzer 되면 यहाएव है ज़से एफ फोर्स गिवन करके उस देख कॉंपोनेंट्स पूछे कि पी और क्यों की सी तो उसे की कहना कि पी फोर्स की होएगी एफ साइन अलफा यानि कि अगर यह एफ है तो अलफा एंगल आ होएगा जो एफ जो होरिजोंटल दिनाल बना रहा है और आवला जो वर्टिकल दिनाल बना रहा है बिटा एंगल सो बिटा इस जा एंगल बिट्वीन क्यों एंड एफ एंड अलफा इस जा एंगल बिट्वीन पी एंड एफ क्लियर है जी सो फोर्मुला की है एफ साइन अलफा यानि कि एफ साइन अलफा अपोन साइन अलफा प्लस बिटा है दोनों फोर्मुले पर इते एक वर्ड याद रखना है कॉम्पोनेंट ठीक है जी हो सगता है काल नूँ ओ तो अड़े तो रिजल्टेंट दा कॉम्पोनेंट कह दे यहां रिजॉल्व वी अगर वर्ड यूज कर ले और अगर किते वी कोश्टिंग चेता नूँ कॉम्पोनेंट वर्ड दिख जा रिजॉल्व रिजॉल्व है कि उसनों वांड देना ठीक है जी रिजॉल्व पार्ट ओफ फॉर्स सो एफ एलोंग अलाइंग मेकिंग एन एंगल थिटा विद्ड डिरेक्शन ओफ फॉर्स एफ इस एफ कोस थिटा की हुनदा है जो मालों साथ यह फॉर्स सी गया पी और क् है कि सिर्फ फॉर्सन रिजॉल्व करना है तुसे टो एलोंग करना है सो होरीजॉनटल प्रक से लॉंग एंगल Approamart यह गया अंओ में के तो horizontal force दे नाल किसे भी force दा जो resolve part है वो एक फोस छेटा लिता जानदा है clear है जी मतलब मालो अगर तो आड़ी force बहुत सारी या forces हों मैं एक फिर एक चीज कहने है कि तुसी horizontally मतलब है कि तुसी किसे भी direction दे accordingly लेना है तो एनी इंदा कि तुसी यह थे P ही है यह थे कोई force भी हो सकते से मालो यह थे आर आगी तो आर दे नाग फिर कोस मालो अथे गामा एंगल है तो गामा लगा देना सी अगर तुसी एक direction दे वे चीज जा रहे हूं मालो कोई force क्योवी है अगर क्योदा वी तुसी resolve part अगर F दे along ही लेना चानदे हो तुसी resolve part क्योदे along वी लेना चानदे हो तो तुसी MA वी ले सकते हो क्योव इंटू course बड़ जो एंगल बन रहे है होन आवला नहीं एंगल आवला यूज होएगा क्लिर है जी सो ए बेसिक आइडिया होंदा है कि एंगल तुसी किस accordingly measure करने ने ठीक है जी सो direction सेम रखनी है क्लोक वाइज है क्लोक वाइज है एंटी क्लोक वाइज सो एक वारे बदलो course चिटा होंदा अगर तुसी direction ठिटे दी एस तरी के नाड़ ही यूज कर दे हो मालो ए फ क्लोक वाइज सो हमेशा ही एफ को सिटा ही measure होया करेगा क्लिर है जी उमीद हों तुन समझ लग गया है कि मैं basic चीज की गल कर रहे हैं क्लिर है जी एंड इस से तरी के नल अगर तुसी vertically नल करना है सो फिर हो जांदा जी एफ साइन ठेटा हो जांदा है और एंगल उसे तरी क पार्ट ऑफ फोर्स प्रपेंडिकुलर टू इट एकुल टू जिरू एस सिंपल इंपोर्टेंट नोट है जी साड़े कोल कि एक फोर्स जो पर कोई effect नहीं पेंदा अगर उस दी direction उस दे प्रपेंडिकुलर ही हुए क्लिर है जी सुए सिंपल रिजल्ट है क्ले कोल क्योंकि क्यों थे साइन नाइंटी भी यूज़ कर सकते कोस नाइंटी दे अकॉर्डिंगली यूज़ किता हुए है तो करके जिरू है कि रिजल्ट पार्ट आफ फोर्स पर्पेंडिकुलर टू इट मालो एस से त्रिके दी फोर्स जिगी और एदा ही तुसी एदे अकॉर्डिंगल कि रिजॉल्व करना है तो फोर्स नाइंटी इस एकुल डू जिरू है सो बेसिक को यह साइडिया दे भी हाफते है इस करके ते फोर्मला स्रफ आई दिता हुए मट अगर वो वर्टिकली दे अकॉर्डिंगली हो जानता है तो रिजल्ट भी चेंज हो जानते है क्लिर है जि करते हैं क्या देए प्टिक ःत्सक्राइब कर देहिसीआ हो कि एक अट रही है एकलिलीब्यूस में वो popड़ते हैं क्यों अगर जानता है। अगर उर में जाने मैं जाने तो फॉर्स स्क्रीड है अगर एँसाट्गर उन्च मिलीनुट क्लिटि अ करे यह को से एकपोर्स में है और इक फोर्सすごानुँ मिल गी जो जिन्दा है न यह करें जिनन करे देए कर देंगे हैं सो ए मतलब हुंदा जी equilibrium दा तो कि दिन अगर 10 forces equilibrium दे वेच्छ होन then each or then each is proportional to the sine of the angle between the other two ता हरे एक force जो है proportional हो जान दी किस दे sine of the angle between the other two मतलब की मैं ते तो नू डाइगराम में नाल दास देन ना ए है जी P force A है जी Q force A है जी R force so Q ते R दे वचाड़े जो angle बन रहे है वो है जी alpha और R और P दे वचाड़े जो angle है A है जी beta और आवला angle है जी gamma तो कि दे P force आवले दो forces दे विच जो angle बन रहे है उस दे proportional लिखे जान दा P upon sine alpha क्यों क्यों है जी upon इन दोना दे विच दे अंगल upon sine beta और R इन दोना दे विच दे अंगल upon sine gamma क्यों क्यों है जी अगर तेन forces equilibrium दे विच होन और इन दा एंगल जोन सो असी ओना नुए स्टिर के न लेख सकते हैं इन दिस कॉल्ड लेमी स्टियोर्म clear है जी उस्तों बाद आगे जी triangle law of forces so triangle law of forces किये जी कि अगर तेन forces acting at a point be represented in magnitude and direction अगर तेन forces जा magnitude भी दितता होए direction भी दितती होए और ओ directions जड़ियाने और ओ magnitude जो है एक triangle नूँ भी represent करदा होए टीक है जिवht directions इस तए रेक्के दिया होन जो मलववां तते डीरेक्शंज ने साठेड कोल्ड तो इन ना तेंक ही मलवव जड़ी आवली direction असनुर सी निच्छे लगाता जो आवली direction सी आदा है कि अगर तेन फोर्स इस तरी तरी केनल बन सकती है तो बेसिक एही ट्रेंगल लाव फोर्स ही, ये मैं बना दिता पर एक बन दा क्यों है क्योंकि इसे णूं ही ट्रेंगल लाव फोर्स क्या जान दा है क्लियर है जी तो उन्हेंने किया कि अगर कोई भी तो आम दो तैने फोर्स इतना डायक्शन अगर एक ट्रेंगल दियां दिती है होन अगर एक ट्रेंगल दिती है होन एस तरिके नाल ठीक है जी तो तुसी ओसनों जड़ा है एस तरिके नल फोर्म कर सकते हों मतलब ओ तिन्नों फोर्से ट्रेंगल दी ऐसा इक्लिप्रियम शो करनगी ऑन कियां तो में आरे टेई आरफ्र कोई प्रेंगल भी फोर्स चाहिए सट अगर थे बिफ जाल इकलिप्रेंगल कर साकथां सो सबस्टेकं एम अनुच्री मेंतर चीज़ेप विख दिच में द्रहों टीटार बालने प ही प्रियांगल झाहिओ सफ ज्युल त्रेत्र रहे सत्रियों और the क्योंकि प्रियूल को क्योंगी प्रियुक्त है फोट रहेorsa क्योंकि विए तो सब्हेस constitu 1 इस नमब क्योंगल पोर्सा बालनेगल होत थे हैं kenнийनोब तो बेसिक आईडिया पॉलीगन लॉफ फॉरसेज हो ही है मैं इस करके ते स्टेटमेंट नहीं लिखी क्योंकि स्टेटमेंट ट्रेंगल लॉफ देनाल मैच कर दी है बट सर्फ तुसी रिजल्ट याद रखना है कि ट्रेंगल तो बाद भी रिजल्ट जिड़ा है अलग लग बेपर देवेज पुछा जाविए कि एनी नंबर ओफ फॉरसेज लिए रिजल्ट है यानी सो तुसी कर देने हां जी है ले रहे जिड़ा करना जी होगी नेक्स्ट आपा जड़ा करना जी हो है जी लेम्डा म्यू थियोर्म बहुत कम प्याज अपना करन वाड़ा लेम्डा म्यू थियोर्म तो लेम्डा म्यू थियोर्म की है कि दा रिजल्टन अफ टू फॉर्सेज अक्टिंग अट पॉइंट कि किसे दो फॉर्सेज अगर रिजल्टन अगर रिजल्टन अगर पॉइंट तो येक्ट करता है और वो दो फॉर्सेज किसी ओ ए एंड ओ बी मैं थे ब गोए म्यू ओबी एस्तर के नार जिवें भी तुसी बनाना चाहूं ए रिपरजेंट इड़ फोर्स तो अन्द हमेशा एस्तर के नार डिनोट किता है तो लैमडा प्लस म्यूँ ओसी ल्युंडा प्लस मिू ओंसी और सी पॉइंट मंसी यह थे होना चाहे था और सी पॉइंट ज्में इथे लेड़ोसी पॉइंट सोकें देने कि सी पॉइंट a-b ुदा है मिड पॉइंट होंदा है पहली चीज शी पॉइंट यह एक कैलोसी दी कंडिशन आ हम दीए साड़े को क्लियर एच मैं तेने दुबारा बना लेना थोड़ा सा क्लियर हो जेगा तो नू यह मानलो जी अपना O पॉइंट है यह अपना O A है A B है A है जी लैमडा O A मू O B सो एक इते C आ रहे है जी ठीक है जी और उन्दा जेड़ा मतलब इनना दोना दा रिजल्टेंट हमेशा आ होया करेगा सो अगर इसे C यूज कर रहे हैं मतलब C S directions किते आएगा सो आ हो गया सो कितना किते हैं यह जी लैमडा म्यू थियोर्म कैंदी है कि अगर तो आड़िये दो forces से सिरकें यह होन लैमडा इन्टू O A मू इन्टू O B अन्दी मैगनिचूट जोन सो रिजल्टेंट ओल्वेज आई रहेगा लैमडा प्लस मू O C बट एवला case है इनना important नहीं है अलांकि थियोर्म लैमडा में थियोर्म यह है बट एवला इनना important नहीं है not important important as the crawlery है कि अगर लैमडा और मू equal होगे अगर लैमडा और मू equal होगे तो की होएगा लैमडा O A प्लस मू O B क्योंकि अन्दा सम जो रिजल्टेंट है वो लैमडा प्लस मू O C आ रहे है तो लैमडा और मू अगर इक्वल होगे तो common आजेगा और इत्थे रहाजेगा जी लैमडा प्लस लैमडा टू लैमडा लैमडा ना लैमडा कट होए बेसिक चीज़ा बज़े साथ दिकुल कि O A वेक्टर प्लस O B वेक्टर is equal to 2 O C वेक्टर O A प्लस O B is equal to 2 O C वेक्टर एक important result बन के साथे सामने आता है कि O A प्लस O B is equal to 2 C एक बहुत important result है और C की होएगा होन C जो line इस से किनर से किती है C में पॉइंट होया करेगा हमेशे ही क्लियर है जी लेंबडा मू थिरो में इन्य इंपोर्टेंट नहीं है उस जी क्रोलर ही बहुत जाने इंपोर्टेंट है कि आवला result जो पेपर देवाज पुछा भी जानता है क्लियर है जी होना आगे जी फर्स्ट क्वेश्टन साथा कि इस दा रिजॉल्व पार्ट इफ दा रिजॉल्व पार्ट of a force कomme पड़ो जी स्टेटमेंट की इफ दा रिजॉल्व पार्ट आओ फोर्स इन दा वरिसोंटल and vertical direction इन दा होरिसोंटल पार्ड अर्ट गर्डल दारphones ओर इक्वाल इं मैगनिचूड इक्वाल है कि resultant जो हा लाईंडर और वर्टिकल फॉर्सल्ट से नाय होदा मेंगनिशूट इक्वाट कीन ता रिजल पार्ट ता dai, रिजलॉल पार्ट ता है ता झाल होदा ऑजल केन केन तो अपनों ढूंतल है तो और उन्यक्ट गिए घ्रॉक्ट तो उन्यक्igor सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है और और की है कि जदो असी वर्टिकल देना लेना है ता असी इसनों करना गे सब्सक्राइब करना है कि जदो मैं क्या सी वर्टिकल देना लेना है सब्सक्राइब करना है अगर तो और बेसिक जाइडिया अगर मैं दे आँ कि एक जी 90 माइनस छिटा है एक ता बेसिक आइडिया होई शीगा कि अगर हो एंगल क्योंकि उसने क्या सिगा कि एंगल जो है पहला इत्वे ठिटा से यूज़ करना है स्थोनुड फॉर्मूला एंगल एस तरी के नड़ यूज़ करना पढ़ेगा एवला सारा सो यहां तो तुसी ओस तरी के नड़ यूज़ करो यहां मैं सिद्धा ही वर्टिकल यूज़ कर लेना 90-θिटा दा एंगल क्योंकि ए दोनों उसने कह देता कि वो अर्टिकल है एक लाइन वर्टिकल है एक लाइन वर्टिकल है तो यह थे f से मेरे कोल और यहां तो अगर मैं इस f नूँँ यह लॉज़ करना है यहां तो मैं आवल एंगल यूज़ करां सारा ठीक है जी और वैसे भी उसने वर्टिकल मेंनों कहीं दिता तो मेंनों शूर हो गया कि अगर यह थिटा है तो यह 90 माइनस थिटा ही है तो क्यों ना मैं यह थे साइन थेटदा वाला फॉर्म्ला ही यूज करा लीयर एकर करना सव blacks दिनाल मैं 90 माइनस थेटटा एंगल ही यूज कर है तो इस कर जोड़ा वपाला उडर आम आइब जर्फ शीता इस एक्वलटू तो अग्निज़कर तो 45 degree of answer answer, clearly, बढ़े easy questions, बढ़े simple questions, next है, 3 forces act on a particle, कि 10 forces ने acting on a particle, किसे एक particle लगे होई ने, मतलब, act कार रहें ने किसे particle दे रूते, and are in equilibrium, वो equilibrium दे वेच है गे ने, ठीक है जी, if the angle between the first and second force, be 120, अगर पहली ते दुजी फोर्स जो एंगल एक सो भी है and that between the second and third दविच एक सो पहनती है तो P के वार दुस्तों की होएगा so basic idea 10 forces equilibrium देविच ने ए आर होगा जी साड़ा first or second देविच जो एंगल है वो है जी 120 और इना second or third देविच है जी 135 सो पिछे जड़ा बचाओ 105 डिग्री बच गया clear है जी सो एह हो गया on angles on three forces equilibrium जो होन साड़े को साड़ी लेमिस ठीयोरम आगी तो लेमिस ठीयोरम की कें दिये कि P upon साइन एना दो दे विच दा आंगल जो 135 डिग्री फिर क्यों अपन एना दो दे विच दा आंगल जो साइन 105 डिग्री और बाच आर इसाइन 120 डिग्री एव लिए दो चीजा इंपोर्टन ने साथ को कि एस त्रिक्रेवर जड़े एंगल ने मैसर हो यह ने सो जड़ा हुन असी थे साइन वन थर्टिफाइव डिगरी मैं थे हुन तिन्हों एंगल स्थोनू करके दिखा दिनना 135 डिगरी, साइन 105 डिगरी और साइन 120 डिगरी साइन 135 ने उसे के में लिख सकने हैं जी साइन 90 प्लस 45 साइन 90 ते चेंज हो गया जी कोस 90 और साइन 90 प्लस चे क्वाडरेंट हो जा आप दा हिंदा है सो कोस 45 बेसिक पहली चैसता ही होई इत्थे मुश्कल वाला काम सी थोड़ा जा कि साइन 105 एनू लिखना प्राइन सी साइन 60 प्लस 45 साइन A प्लस B दा फार्मला जी साइन A कोस B प्लस कोस A साइन B साइन 60 हों दया जी अंडरूट तेन बटा दो और यह हो गया जी एक बटा दो साइन एक बटा दो और साइन हो गया साइन कोल 45 एक बटा अंडरूट दो साइन एक बटा एक घ्नरूट दो हो यह ओंके जो चीज बनी वो बनी जी HO दूट थैन बटा एक दो 90 प्लस 30 सो साइन 90 चेंज हो गया जी कोस चे और फिर्स्ट क्वादरेंट सेक्ड गॉडरेंट ही है सो कोस 30 और कोस 30 हुं जा जी अंडरूड 3 बाइ 2 क्लियर जी सो बेसिक जड़ा इदा फेक्ट सीगा वो यहीं सीगा साड़े को क्लियर जी सो हुण जो साड़ांसर है उसनों तुसी देख साकते हैं बड़े रामनल जड़ाय समझा जाएगा इधिंक कि इसनों उसी कर सकते हैं बड़े रामनल जो वह सारे अंडर लसी इननने इक्वल करके रख लिए अंडर ख्राउं क्लियर जी सो सारे अगर सेंग करना चाहांगे सुक्य होजेगा सारे पसे टूंडर ल्ट्रुन मल्टिपलाई करतीया बचे गया एथे टू बच जगा और ये रेंडरूट 3 प्लस बच जगा यसनों असी टू रूट लट्रून मल्ल्टिपलाई करांगे त तो अंडरूट 6 बच जेगा तो बेसिक आइडिया आ गया जिसाड़ को लांस्वर आ गया बी क्लियर एच उमीद्य समझ आया होगा बड़ा इजी सिंपल जाए क्वेश्टन साड़े कुर्ड और नौ क्वेश्टन नमबर थ्री क्या फोर्स इस रिजॉल्वड इंटो कॉंप अब जाए तो एवी थिट्टा ही होएगा एव और वर्टी के लिजुरूरी नहीं है मैं लिख लेया सरफ एक कुछ भी हो सकती है एस तरह किनार भी हो सकनी सी एफ आरी सो आवी थिट्टा है एड़ थिट्टा है क्लियर रहे जी सो उसने वर्ड यूज किता कॉंपोनेंट स कियो मतलग सिंप्ल सिंप्ल वएिदर वर्ड आंदे विचा सिजेकर गल करिये सो ओसी जी गा जी पी दे लई और क्यों ली सु क्यों दे लेइए ही सेंब थिटा अपॉन साइम थेटा अप्लस थेटा तो थिटा इस जाले भी कि भी बने गा एप संव थेटा अपॉन सांट तो थेटा क्लिर है जी बड़े त्यानल तुस्से इस चीज नो देखो कि दोनों चीज़ां सेम ही सी गया सब बैसिकली कि यूँ है P और Q दोनों ही सेम ही हो गये क्योंकि साथ फॉर्मुला सेम बाद रहे है त्मिस फी ते कि दोनों है सेम ने सो अंसर इस क्रेक्ट वर्ड यूज देखने तुसी कॉंपोनेंट वर्ड अगर किते भी तोनों यूज होया दिखता है सो तुसी सिंपल फॉर्मुलास लगोने है एंड यूर अंसर विल बी रेड़ी लियर है जी बिल्कुल ईजी जा क्वेश्टन बिल्कुल ईजी Q4 A force F is resolve into two components Components Resolve देखे resolve वाला formula ते नहीं चले जाना Resolve पार्ट का 2 हजा Resolve देना लगर किते component word यूज होँँद है तो तो सी component वाली formula ते ही जाना P and Q2 forces ने F एक force है किते भी लाह सकनी हूँ If P is at right angle to F and has the same magnitude as that of F then the magnitude of Q is देखो उसने कहा दो forces ने कोई भी ठीक है जी ए P है ए Q है इथे किते F है तो अड़ा clear है जी and has the same magnitude as that of F कि जेड़ा इथे किया वे if P is at right angle to F अगर P जेड़ा है वो F दे right angle तो हुए यानि क्यों सारा डाइगराम बेसिक कुछ S तरके दा हुएगा ये P है और F basically मैं इत्थे लेना है right angle ते ठीक है जी और and has the same magnitude as that of F P दा magnitude भी F ही है मतलब P दे F same magnitude दी है गयाने magnitude same है जी direction same नहीं है तो magnitude जो है दो length तक किसे भी हो सक दिया so magnitude basically length हो दी है तो दा magnitude क्यों तो क्यों दा magnitude की हुएगा बेसिक कसी ए दसना है clear है जी बड़ा easy simple जी चीज सी गी so सी फेर formula हो ही लगामांगे पी दे लिए की लगामांगे ठीक जी पी दे लिए की लगामांगे F साइन नाइंटी अपोन साइन नाइंटी प्लस थिटा clear है जी F साइन नाइंटी प्लस थिटा उम्मीदे तो नों समझ आया होएगा कि मैं थे की लिखिया है clear है जी F Sé 19 ठीक है जी साइन नाइंटी प्लस थिटा clear है जी मैं इथे ना तोपने फोर्मला एथे रपीट कर देना फोर्मला की से अपना फोर्मला देघे जाएज़ है अपना फोर्मला कि थे गया फोर्मला हा रहा जी अपना clear है जी जोनोसी पी करना है सब्सक्राइब करें इस चीज नों असी बड़े त्यानल समझना है कि एथे जो बिट्टा इस एंगल बिट्टा जो एंगल सी यो क्यों एड़ा देवेच सीगा साथा फॉर्मला जीड़ा बेसिक आवला बने आसी क्लियर है जी और से फॉर्मले नों अपने नों यूज करना ह जो यूज कर देए जो फॉर्मला साथा बनेगा एक्चुल देवेच आई थिंक फॉर्मले जो चैनल ने गड़बड कीती हुई है फॉर्मला एक्चुली की हुदा है फॉर्मले एंगल्स उल्टते लग देने मैं थे यहां फॉर्मला शायद बुक्स देवेच जीड़ी ब अंगल है वो उल्टे यूज होने ने इस देली एंगल एवला यूज होना होना है और जो एवला एंगल है वो एस फॉर्स देली यूज होएगा जो दो सी इस नो कड़ना है सो एफ साइन बिटा अपॉन साइन अल्फा प्लस बिटा यानि कि एवला फॉर्मला जो है बिटा एडिया की सी, कि अगर मैं P निकालना है, सो एथे भी मैंनो थिटा यूज़ करना पएगा, clear है जी, और अगर मैं एथे क्यों निकालना चाना, अगर मैं एथे क्यों निकालना चाना, सो क्यों देली की यूज़ करांगा, मैं F sin 90 upon sin 90 plus theta, clear है जी, so हुँ तुसी इसनों काट सकते हूँ, basic, P वैसे भी F दे equal है साड़ा, clear है जी, P वैसे भी साड़ा जो है हूँ, उस दे equal ही है, पहला से इसनों यूज़ कर दे है, F sin theta upon cos theta, is equal to P equal to F इसी गा, F नाल F cut हो गया, so tan theta equal to 1, और tan theta equal to 1 कि थे हुँदा जी, 45 degree थे, clear है जी, और 45 degree अगर असे अथे put कर देने, theta नूँ, मैं अथे solve कर दा, F sin 90 था होगा जी 1, sin 90 प्लस theta होगा जी, plus cos theta, clear है जी, F cos 45 होगा जी, under root 2, so A होगा जी, under root 2 F, उम्मीदे थम समझाया होगा, basic केसी अपनी जो गलती होई है, O होई है, resolve part, जो components दे वेच, जो साठी गलती होई है, वो यह स्तिर केना angle measure भी गलती होई है, जो सी angle P देली measure करना होदा है, वो opposite वाले करने हैं, अगर P force यूज़ करने हैं, तो angle आवला होईगा, Q force देली यूज़ करने तो आ होईगा, साठी पिछले questions गलते इस करके नहीं होई, क्योंकि उन्हा questions दे वेच के ते वी, जो है साठी जड़ा काम सी गया, जिवें मालो मैं एथे भी तो आपने दिखाना, components दा question शाएद के ते गया, साठी गोंपोनेंट दा question के दर गया, बेसिक जिवें एथे component दा question सी साड़ा, एथे angle equally सी गये, और equal होन करके साठी दिख्कत पता नहीं लगी, अगर अधर्वाइज एथे भी दिख्कत आ सक दिसे, अगर वो एंगल दा कुछ करदा, एथे basic angle ही साठी दिख्कत नहीं आई, questions दे वेच करन दे, अगर एथे जो हैसा अनुद दिख्कत जड़ी हो आगई, clear है जी, so questions जड़ा है अपना, complete है जी, now होन का लागी trick दी, उनसी trick देख देख दे हैं थे, if forces of magnitude P, Q and R act at a point parallel to the sides, B, C, C, A, B respectively of a triangle ABC, अगर किसे triangle दे तेन sides की वन होन P के वार, और parallel होन B, C, C, A, B दे, मतलब कि 10 forces on P के वार, ठीक है जी, और एकली पने अपने में छोन, obviously, और उही किसे triangle दे parallel V होन, मतलब किसे triangle दे forces दे नालो relation रख दिया होन, तो उना दे resultant the magnitude की होनदा है, basic of the formula आया है, P square plus Q square plus R square minus 2 के वार, cos A minus 2 R, P cos B, 2 P, Q, Gose C, और एंगल्स चानों पता ही ने कि A, B और C जड़े angles ने, वो basic किते बनने गे, clear है जी जीव मालो, अपनी एट triangle है, so, एंगल A, एंगल B, एंगल C, so, basic A स्थरे हैं, और जो दो सी तेनों forces लेनी आने, वो forces A स्थरे के लियाने, एंगल B है, clear है जी, A स्थरे के लियाने से अंगल भी मैजर कर लाँगे, clear है जी, so, इस आड़े कोल्स ने, आड़ेक्शन वासी बेसी के थे कुछ ने करना, पैरलल to the sides of a quadrilateral, equilateral triangle, taken in order, the magnitude of the result is this, so, options ने साड़े कोल्स, आड़ेक्शन वासी बेसी के थे कुछ ने करना, P स्केर प्स के उसकेर प्स R स्केर, P के ओर र है, 1 दा स्केर 1, 2 दा स्केर 4, 3 दा स्केर 9, plus 2, minus 2, के ओर र, अब P है, क्यों है, R है, क्यों और R दी मल्टिप्लाई होई, 2 इंटू 2 इंटू 3, cos A, A एंगल, यह थे, equilateral triangle है, equilateral triangle मने, सारे एंगल 60 डिग्री दे, so, cos 60 यह सिद्धा यूज कर सकने, 1 बाइ 2, minus 2 इंटू, R इंटू P, और फिर यह थे, 1 बाइ 2, और minus 2 इंटू, P, इंटू Q, इंटू, cos 60, बस इसनों, solve करना है, 1 प्लस 4, प्लस 9, 2 नल 2 गया, is minus 6, 2 नल 2 गया, is minus 3, 2 नल 2 गया, is minus 2, so, basic 9, 4, 3, 14, 14, 6, 8, 4, 3, 5, 2, 3, so, basic answer is, under root 3, and answer is, D option, clear है जी, so, इस तिर्के नर, बड़े questions आँ देने, और मास्टर के अड़र ही, 25 सीधा question है, ठीक है जी, so, मास्टर के अड़र, जारा तर questions, ट्रके बेस ही हों देने, so, next question, फेर हो ही है, 3, 4, and 5 जित्ता होया है, directions ने, एक्युलेटर ट्रेंगल है, magnitude 10 ने, resultant दो, so, basic है जी फॉर्मूला, एक्युलेटर ट्रेंगल है, यानि कि, वो, को 61 बाइ 2 यूज़ करना है, तो, अंसर आ जाएगा, एस दा, clear है जी, so, एस नो, तुसी कर लेना है, I think, अंसर ए या बीचु कुछ होएगा, so, कर लेना है, जी, so, जरूर तुसी, होने इस चैनल नो, जड़ा है हो, subscribe करो, वीडियो नो, share करो, ते, वीडियो नो, like करो, वात वाद वीडियो नो, share करो, वात वाद लेक्चर्स नो, share करो, झाल करो,